हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ पांच बहुत ही ज़्यादा बढ़िया Budget mobiles Infinix, Redmi, Realme, Vivo और poco की तरफ से। तो इस वीडियो में मैं इन सारे मोबाइल्स के अंदर आपको बताऊंगा क्या क्या कमियां हैं, क्या क्या अच्छाइयाँ हैं और इन कंपनीज़ की तरफ से आने वाले ये सारे बेस्ट मोबाइल्स में से आपको कौन से लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा। चलिए बात कर लेते हैं सबसे पहले इन्फिनिक्स के Note 10 के बारे में, जो अभी हाल ही में लॉन्च हो गया। दोस्तों ये आपको मिल जाएगा बारह हज़ार का, वैसे ग्यारह हज़ार का भी मिलता है, लेकिन बारह हज़ार में इसमें आपको दी गई है छः जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी की इंटरनल स्टोरेज। तो रैम और स्टोरेज इसके अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा दी गई है। इसकी कीमत के हिसाब से इसकी पहली बड़ी खूबी है। दूसरी अच्छी खूबी जो इसके अंदर आपको मिलती है वो है इसकी डिस्प्ले का साइज़। इसके अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ दिया गया है सात इंच का। डिज़ाइन मिल जाता है पंच होल कैमरे वाला। दोस्तों वैसे तो इसके अंदर आपको I P S full H D plus he display दी गई है, एमोलेड नहीं मिलती, लेकिन डिस्प्ले का साइज़ इसका काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। इसकी दूसरी बड़ी खूबी है। डिज़ाइन इसके अंदर आप देख सकते हैं आपको काफ़ी ज़्यादा ग्लॉसी मिल जाता है। लाइट की रिफ्लेक्शन इसके बैक पैनल पे बहुत अच्छी लगती है। पीछे की तरफ तीन कैमरे दिए गए हैं, जिसमें मेन कैमरा है पहला अड़तालीस मेगापिक्सल का, दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के, फ्रंट है इसका सोलह मेगापिक्सल का। दोस्तों कैमरे की परफॉर्मेंस रेट के हिसाब से इसके अंदर फिर भी काफ़ी अच्छी मिल जाती है आपको। इसके अलावा दोस्तों लेफ्ट साइड से आप देखेंगे सिम की ट्रे दी गई है। इसके अंदर आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। नीचे की तरफ आपको टाइप सी पोर्ट मिल जाता है, charging port, speaker, mic, headphone jack दिया गया है इसके अंदर। राइट साइड पर फिंगरप्रिंट स्कैनर है पावर के बटन के अंदर। ऊपर से देखेंगे तो प्लेन डिज़ाइन है। स्टीरियो स्पीकर्स इसके अंदर आपको मिल जाते हैं। बैटरी मिलती है पाँच हज़ार एम एच की, अट्ठारह वॉट के फास्ट चार्जर के साथ। प्रोसेसर दिया गया है मीडियाटेक का जी एटी फाइव। तो दोस्तों अगर आप एक हैवी यूज़र हैं तो परफॉर्मेंस को लेकर इसके अंदर आपको दिक्कत नहीं होगी। प्रोसेसर इसके अंदर आपको फिर भी काफ़ी बढ़िया मिल जाता है। तो ये सारी खूबियाँ कमियाँ हैं इन्फिनिक्स के Note 10 में बारह हज़ार में। एक तो रैम और स्टोरेज बहुत ज़्यादा है इसके अंदर, डिस्प्ले का साइज़ बड़ा है, बैटरी अच्छी दी गई है और परफॉर्मेंस बढ़िया मिल जाती है। डिज़ाइन और कैमरा मुझे रेट के हिसाब से इसका नॉर्मल ही लगा। अगर आपको इसकी खूबियाँ पसंद आई तो आप इसको ले सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले मोबाइल की तरफ, जो कि है Poco M three Pro five G. दोस्तों ये आपको मिलता है साढ़े तेरह हज़ार का। इसकी सबसे पहली बड़ी खूबी यह है ये मोबाइल फाइव जी है। इसके अंदर आपको फाइव जी का सपोर्ट दिया गया है, वो भी काफ़ी कम कीमत में। अभी की मार्केट में ये सबसे ज़्यादा सस्ता फाइव जी स्मार्टफोन है, जिसके अंदर आपको फाइव जी का सपोर्ट मिल जाता है काफ़ी कम कीमत के अंदर। इसके अंदर आपको साढ़े छः इंच की I P S full H D plus display दी गई है नाइन्टी हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट के साथ। तो यूज़ करने में ये थोड़ा ज़्यादा स्मूथ लगता है इन्फिनिक्स के Note 10 से। बाकी दोस्तों डिज़ाइन आप देख सकते हैं, इसके अंदर आपको वैसे ही दिया गया है डिस्प्ले में पंच होल कैमरे वाला, और डिस्प्ले की क्वालिटी आपको नॉर्मल मिल जाती है। इसकी दूसरी बड़ी खूबी है इसका डिज़ाइन। ब्लू कलर इसका आपको बिल्कुल बेस्ट मिल जाता है, आप देख सकते हैं। लाइट की रिफ्लेक्शन इसके बैक पैनल पर बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगती है। डिज़ाइन को लेकर पर्सनली मुझे ये मोबाइल बहुत ही ज़्यादा पसंद है। ब्लैक कॉम्बिनेशन के साथ ये बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। पीछे की तरफ इसमें आपको तीन कैमरे दिए गए हैं, जिसमें मेन कैमरा है पहला अड़तालीस मेगापिक्सल का, दो है दो दो मेगापिक्सल के, फ्रंट है इसका आठ मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस आपको नॉर्मल मिल जाती है। सिम की ट्रे ऐसी दी गई है लेफ्ट साइड पर, जिसमें दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। नीचे की तरफ टाइप सी पोर्ट दिया गया है, फिंगरप्रिंट स्कैनर साइड में है। ऊपर की तरफ आपको नॉइस कैंसिलेशन माइक मिल जाता है और आईआर ब्लास्टर भी दिया गया है, जिससे आपका एमआई रिमोट काम करता है। टीवी वगैरह आप इससे चला सकते हैं। बैटरी दोस्तों दी गई है पाँच हज़ार एम एच की, साढ़े बाईस वॉट के फास्ट चार्जर के साथ, लेकिन ये अट्ठारह वॉट की चार्जिंग सपोर्ट करता है। और दोस्तों इसके अंदर आपको प्रोसेसर मिलता है मीडियाटेक का डायमेंसिटी सेवन हंड्रेड प्रोसेसर, जो कि इसकी तीसरी बड़ी खूबी है। प्रोसेसर इसके अंदर आपको बहुत ज़्यादा अच्छा दिया गया है। बैटरी भी वैसे काफ़ी अच्छी मिल जाती है। तो चार खूबी इसके अंदर बहुत बढ़िया हैं। एक तो इसके अंदर आपको फाइव जी का सपोर्ट दिया गया है, दूसरा डिज़ाइन अच्छा है, तीसरा बैटरी बढ़िया है, चौथा इसके अंदर आपको प्रोसेसर बहुत ज़्यादा बढ़िया दिया गया है, इन्फिनिक्स से भी ज़्यादा अच्छा। बाकी दोस्तों कैमरा डिस्प्ले में ये मुझे नॉर्मल ही लगा। चलिए बढ़ते हैं अगले मोबाइल की तरफ, जो कि है Realme eight five G। ये भी फाइव जी मोबाइल है। इसकी कीमत है दोस्तों चौदह हज़ार। इसके अंदर आपको दी गई है चार जी बी रैम चौंसठ जी बी की internal storage. Poco M three Pro five G में भी आपको चार जी बी रैम चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज ही मिलती है। इसके अंदर भी आपको I P S display दी गई है, लेकिन डिस्प्ले की जो ब्राइटनेस है वो poco से ज़्यादा बढ़िया है। कलर्स भी काफ़ी अच्छे दिए गए हैं। रिफ्रेश रेट नाइन्टी हर्ट्ज़ का आपको मिल जाता है। डिज़ाइन दिया गया है पंचहोल कैमरे वाला, लेफ्ट साइड पर कैमरा है और साढ़े छः इंच का साइज़ है डिस्प्ले का। तो ओवरऑल डिस्प्ले को लेकर ये काफ़ी बेटर है poco से। डिज़ाइन इसके अंदर आपको दूसरी बड़ी खूबी मिल जाती है। लुक वाइज आप इसका डिज़ाइन भी देख सकते हैं, जो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। आप देख सकते हैं लाइट की रिफ्लेक्शन इसके बैक पैनल पे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगती है। पीछे तीन कैमरे दिए गए हैं। इसमें मेन कैमरा है पहला अड़तालीस मेगापिक्सल का, दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के, फ्रंट कैमरा है इसका सोलह मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस आपको इसके अंदर थोड़ी अच्छी मिल जाती है। लेफ्ट साइड पर सिम की ट्रे, इसमें भी दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। नीचे की तरफ इसमें भी आपको टाइप सी पोर्ट मिल जाता है। फिंगरप्रिंट स्कैनर है दोस्तों आपको लगभग आजकल सब में साइड में ही मिलता है, पावर के बटन के अंदर इसमें भी साइड में दिया गया है। ऊपर से देखेंगे तो प्लेन डिज़ाइन है। बैटरी इसके अंदर आपको मिलती है पाँच हज़ार एम एच की, अट्ठारह वॉट के फास्ट चार्जर के साथ एक दिन का बैटरी बैकअप मिल जाता है। प्रोसेसर इसके अंदर आपको दिया गया है मीडियाटेक का डायमेंसिटी सेवन हंड्रेड प्रोसेसर। तो परफॉर्मेंस को लेकर ये भी बहुत ज़्यादा बढ़िया है। प्रोसेसर को लेकर इसमें भी आपको दिक्कत नहीं होगी। तो दोस्तों तीन खूबियाँ इसके अंदर बहुत अच्छी हैं देखा जाए तो। एक तो इसका डिज़ाइन, दूसरा फाइव जी है ये, तीसरा इसके अंदर आपको प्रोसेसर काफ़ी बढ़िया दिया गया है। वैसे चौथी खूबी इसकी बैटरी भी है। बाकी डिस्प्ले कैमरा मुझे इसका भी नॉर्मल ही लगा। लेकिन कौन सा मोबाइल डिस्प्ले कैमरे में बेस्ट है कीमत के हिसाब से मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये है redmi का Note 10, जो आपको मिलता है साढ़े बारह हज़ार का। दोस्तों इसके अंदर आपको दी गई है साढ़े बारह हज़ार में चार जी बी रैम चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज। अब इसकी पहली सबसे बड़ी खूबी है इसकी डिस्प्ले। अभी तक हमने तीन स्मार्टफोन्स देखे इससे पहले, उनमें सब में आपको I P S he display मिलती है, लेकिन इसके अंदर आपको एमोलेड डिस्प्ले दी गई है। तो डिस्प्ले की क्वालिटी जो है इसके अंदर सबसे ज़्यादा बढ़िया है और कीमत भी आपको इन्फिनिक्स से सिर्फ पाँच सौ महंगी मिलती है, Realme से ये पाँच सौ और सस्ता ही है। डिस्प्ले इसकी पहली सबसे बड़ी खूबी है। दूसरी खूबी जो इसके अंदर आपको मिलती है वो है इसका डिज़ाइन। लुक वाइज इसका डिज़ाइन भी आपको बहुत ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है। लाइट की रिफ्लेक्शन आप देख सकते हैं बहुत अच्छी लग रही है।
बाकी दोस्तों इसमें आपको तीसरी खूबी मिलती है इसका कैमरा। पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें मेन कैमरा है पहला अड़तालीस मेगापिक्सल का, दूसरा आठ, दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के, फ्रंट है तेरह मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस आपको रेट के हिसाब से इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है। लेफ्ट साइड पर सिम की ट्रे, इसमें भी दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं। टाइप सी पोर्ट इसके अंदर आपको दिया गया है। फिंगरप्रिंट स्कैनर साइड में ही है इसमें भी। ऊपर से देखेंगे तो स्टीरियो स्पीकर्स भी मिल जाते हैं इसके अंदर आपको इन्फिनिक्स की तरह। Noise cancellation mic IR blaster दिया गया है, जिससे आपका एमआई रिमोट काम करता है, टीवी वगैरह आप इससे भी चला सकते हैं। बैटरी मिलती है पाँच हज़ार एम एच की, लेकिन चार्जर सबसे ज़्यादा फास्ट दिया गया है तैंतीस वॉट का। ये इसकी चौथी बड़ी खूबी है। प्रोसेसर इसके अंदर आपको मिल जाता है स्नैपड्रैगन सिक्स सेवेंटी एट, तो हैवी यूज़ के अंदर इसमें भी काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस आपको मिल जाती है। बाकी दोस्तों ये मोबाइल फाइव जी नहीं है, आप इस चीज़ का ख्याल रखिएगा। बाकी तो सारी चीज़ों में लगभग क्वालिटी वाइज ये सबसे ज़्यादा बढ़िया ही है। डिज़ाइन भी अच्छा है, कैमरा भी बढ़िया है, डिस्प्ले भी सबसे बेस्ट है, बैटरी के साथ चार्जर भी बढ़िया है, परफॉर्मेंस भी आपको इसके अंदर अच्छी मिल जाती है। वैसे दोस्तों प्रोसेसर में poco का स्मार्टफोन और Realme का स्मार्टफोन इससे ज़्यादा बेटर है अगर आपको परफॉर्मेंस ही बहुत बढ़िया चाहिए। चलिए बढ़ते हैं लास्ट मोबाइल की तरफ, जो कि है सबसे ज़्यादा महंगा vivo का Y73. ये भी हाल ही में लॉन्च हो गया, इक्कीस हज़ार का, इसकी कीमत सबसे ज़्यादा है। इसके अंदर भी दोस्तों आपको दी गई है आठ जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी के इंटरनल स्टोरेज, तो रैम और स्टोरेज इसके अंदर आपको सबसे ज़्यादा दी गई है। वैसे स्टोरेज तो इन्फिनिक्स के बराबर है। बाकी दोस्तों दो जी बी रैम ज़्यादा मिल जाती है इसके अंदर आपको। एमोलेड डिस्प्ले दी गई है, जो आपको redmi के Note 10 में काफ़ी कम कीमत में साढ़े बारह हज़ार में मिल जाती है। बाकी डिस्प्ले के अंदर फिंगरप्रिंट स्कैनर है इसके अंदर, इस चीज़ का फ़र्क है। डिज़ाइन इसके अंदर आपको बहुत ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है। ये मुझे इसकी पहली बड़ी खूबी लगी, क्योंकि एमोलेड डिस्प्ले तो कम कीमत में Note 10 के अंदर भी है, और दोस्तों इसके अंदर आपको जो डिज़ाइन मिलता है वैसे वो लुक वाइज बहुत ज़्यादा अच्छा है। इन हैंड फील भी इसकी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, काफ़ी प्रीमियम लगता है ये मोबाइल। दूसरी खूबी जो इसके अंदर आपको बड़ी मिलती है वो है इसका कैमरा। पीछे की तरफ तीन कैमरे दिए गए हैं, इसमें मेन कैमरा है पहला चौंसठ मेगापिक्सल का, दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के, फ्रंट है इसका सोलह मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस आपको इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है। सबसे बेस्ट कैमरा है वैसे इन सब में इसका। लेफ्ट साइड पर सिम की ट्रे, इसमें भी दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं। फिंगरप्रिंट स्कैनर डिस्प्ले के अंदर है, साइड में पावर का बटन है। ऊपर से देखेंगे तो नॉइस कैंसिलेशन माइक दिया गया है इसके अंदर। बैटरी नॉर्मल मिल जाती है चार हज़ार एम एच की, तैंतीस वॉट के फास्ट चार्जर के साथ। वैसे ही चार्जर है जो Note 10 के साथ आपको साढ़े बारह हज़ार में दिया गया है, लेकिन इसके अंदर आपको परफॉर्मेंस बढ़िया मिल जाती है। मीडियाटेक का जी नाइन्टी फाइव प्रोसेसर दिया गया है। परफॉर्मेंस को लेकर इसमें आपको दिक्कत नहीं होगी, बहुत ज़्यादा बढ़िया प्रोसेसर दिया गया है। तो दोस्तों डिज़ाइन और इसका कैमरा और परफॉर्मेंस, ये तीन चीज़ इसके अंदर आपको बहुत बढ़िया मिल जाती हैं। अगर आपका बजट बहुत ज़्यादा है इक्कीस हज़ार तो आप इसको ले सकते हैं। वैसे रेट के हिसाब से इन सारे स्मार्टफोन्स में मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आया दोस्तों एक तो redmi का Note 10, क्योंकि इसमें तीन खूबियाँ सबसे ज़्यादा हैं। एक तो डिस्प्ले बढ़िया है, दूसरा इसके अंदर आपको बैटरी अच्छी मिल जाती है और तीसरा कैमरा बढ़िया दिया गया है। डिज़ाइन में वैसे सारे ही अच्छे हैं। तो दोस्तों अगर आपको सबसे ज़्यादा खूबियाँ चाहिए तो आप Note 10 खरीदिएगा।
लेकिन दोस्तों अगर आपको फाइव जी स्मार्टफोन लेना है ज़्यादा बढ़िया प्रोसेसर के साथ तो आप Poco M three Pro five G ले सकते हैं, ये आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। और इसी के साथ दोस्तों अगर आपको Realme पे भरोसा है तो भी आप ये दो खूबियों के लिए ज़्यादा बढ़िया प्रोसेसर और फाइव जी के लिए आप Realme eight five G ले सकते हैं। और दो खूबियाँ इन्फिनिक्स के अंदर अपनी अलग हैं, एक तो बढ़िया स्टोरेज, दूसरा बढ़िया डिस्प्ले साइज़। तो सबके अंदर दो दो खूबियाँ हैं, लेकिन Note 10 के अंदर आपको क्वालिटी वाइज तीन खूबियाँ ज़्यादा बढ़िया मिल जाती हैं। इस वजह से मुझे कम कीमत में redmi का Note 10 ही ज़्यादा पसंद आया। आप बताइएगा दोस्तों फिर भी कमेंट करके आपको इन सब में कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा। मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा vivo का Y73 इतना महंगा ना लेके आप कम कीमत में इनमें से कोई एक चूज़ कर लीजिएगा आपकी पसंद के अकॉर्डिंग, जिसके अंदर आपको ज़रूरत की चीज़ ज़्यादा अच्छी लगी। मुझे दोस्तों Note 10 पसंद आया, आप ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो दोस्तों के साथ शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे वीडियो को। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।